सबसे पहले आपको Pixar application को open कर देना है edit photo पे आपको click कर देना है एड अपनी photo को आपको add कर देना है इसके बाद आपको add photo पे click कर देना है आपको यह वाला मैं thumbnail दे दूँआ सब description में मिल जाएंगे वीडियो को end तक देखना है मैं आप सब कुछ बता दूँआ कैसे डाउनलोड करना है इसकी opacity को आपको कर देना कुछ 50% के करीब एंड इसको कुछ इस परकार लगा देना है erase वाले option पर click करना उपर fourth option invert का है उस पर click करके आपको कुछ इस परकार background में ब्रस को चला देना है इतना होने के बाद आपको right पर click कर देना है इसकी opacity को आपको अपने हिसाब से रख लेना है मैंने 50% रखा है इतना होने बाद right पर click कर देना है again add photo पर click कर देना है आपको एक और ऐसी image दे दूँगा मैं यह देख सकते हो PNG इसको आपको लेना है इसकी जो opacity है 50% आपको कर देना है और इसको कुछ इसपरकार अपने background में यहाँ पर आपको इसको लगाना है आप देख सकते हो इसके बाद आपको ऊपर icon मिल जाएगा erase वाला उसपे click करना है fourth option invert का उसपे click करना है और अपने background में आपको brush को चला देना है सारी PNGs background description में मिल जाएगी जितनी PNG background है सब description में है डाउनलोड कर लेना है Pixar चाहिए तो Telegram पर डाउनलोड कर लेना इतना होने बाद आपको right पर click कर देना है तो before and after आप देख सकते हो इसके बाद आपको add photo पे click कर देना है आपको एक image मिल जाएगी यह वाली आप देख सकते हो इसको कुछ इस परकार यहां लगाना है and इसकी जो opacity है उसको आपको 50% के कर देना है इसके बाद आपको उपर icon मिलेगा erase वाला उसपे click करना है fourth option invert का इस पे click कर देना है और simply अपने background में आपको brush को चला देना है तो कुछ इस परकार आपको brush को चला देना है इसके बाद आपको right पे click कर देना है इसकी opacity को मैं थोड़ा और कम कर दूँगा आप देख सकते हो कुछ इतना percent इसके बाद आपको right पे click कर देना है again आपको add photo वाले option पे click कर देना है आपको यह heart broken की png मिल जाएगी इसको लेना है कुछ उपर अपने head पे लगा देना है again head photo पे आपको चले जाना है and आपको यह image मिल जाएगी एक message की इसको लेना है यहाँ पर अपने head पर इसको लगा देना है and just second एक emoji आपको दे दूँगा इसको आपको लेना है and यहाँ पर आपको लगा देना है इतना होने बाद आपको right पर click कर देना है तो before and after आप देख सकते हो इसके बाद आपको add photo पर click करना है एक यह black png दे दूँँगा इसको लेना है full size करके 50 इसकी opacity को आपको कर देना है और right पर click कर देना है तो before and after आप देख सकते हो कितना बढ़िया edit हो गया है इसके बाद आपको effect वाले option पर चले जाना है effects वाले option पर आपको चले जाना है and यहाँ से आप देख सकते है screen में ये वाला आपको लगाना है filter तो इसका screen shot यहाँ से लेख सकते हो आपके pixart में नहीं मिलेगा मेरा वाला pixart telegram पर है जाके download कर लेना description में pnj download कर लेना वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को like कर देना, चैपना, subscribe कर देना bell icon को जरूर, press कर दे